हलो प्रेंट्स मैं हूँ एसल दाकर हमारी यूट्व चैनल दाकर नोलेज़ पर्णम आपका बहुत बहुत स्वागत है प्रेंट्स नर्सिंग छी एचो ए पैरामेडिकल डिलेटेल लेटेस वेकंसी वर लेटेस अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें प्रेंट्स आज के वीडियो में चर्चा करेंगे MPCHA 438 वाली वेकंसी जिसकी जोइनिंग सुरू हो चुकी है अब भी इसमें जोइनिंग किन किन केंडिडेट्स को दे रहे हैं औफ्सन फॉर्म किन किन केंडिडेट्स को चूज करना होगा इसके बाद ही बताएंगे कि जो केंडिडेट्स बचे हुए हैं उनको जोइनिंग कम मिलेगी वेटिंग लिस्ट आएगी या नहीं आएगी इसके बारे में विश्थार से चर्चा करेंगे वीडियो को लाज तक जरूर देखें प्रेंड्स MPCH 2020 में 3800 पोस्ट में वेकेंसी निकली थी जिसका एक्जाम भी हो चुका था रिजल्ट के बाद में डोकुमेंट वेरिफिकेशन भी हो चुका था और फाइनल लिस्ट भी आ चुकी थी प्रेंड्स डोकुमेंट वेरिफिकेशन के बाद ये फाइनल लिस्ट आई थी जिसमें टोटल 197 कंडिडेट सक्सेजफुली होई थे इसके अलावा ज़्यादतर कंडिडेट अवेटेड रखा गया था क्योंकि उनका फाइनल येर का रिजल्ट अवेटेड था फाइनल येर का एक्जाम नहीं हुआ था इसके अलावा कुछ कंडिडेट ऐसे थे जो एपसेंट भी थे तता कुछ कंडिडेट का डोकुमेंट वेरिफिकेशन रिजेक्ट कर दिया गया फ्रेंड्स वही केंडिडेट जो डोकुमेंट वेरिपिकेशन में सकसेज उपली हुए थे इनका डोकुमेंट वेरिपिकेशन सकसेज हुआ था ऐसे केंडिडेट मातर 197 थे उन्हीं केंडिडेट से ऑफ्सन फॉर्म भरवाए जा रहे हैं इनको पोस्टिंग जल्दी दे दी जाएगी सकसेजफुली केंडिडेट में वही केंडिडेट थे जो पहले MP में या अधर स्टेट में CHO की पोस्टिंग ले ली थी वो ब्रीज कोर्स कर चुके थे वही केंडिडेट सकसेजफुली हुए थे और उन्हीं को जोईनिंग मिलने जा रही है इन केंडिडेट को 12 जून रात 12 बज़े से पहले ऑफ्सन फॉर्म चूज कर लेना है ऑफ्सन फॉर्म में टोटल 640 SWC सेंटर है उनमें से मिनिमम डेट सो सेंटर चूज करने है पोस्टिंग है तो ऑफ्सन फॉर्म कैसे फिल करना सबसे पहले आपको गूगल पे sams.co.in पे जाना है जैसे आप क्लिक करोगे तो sams.co.in की में वेबसाइट ओपन हो जाएगी इसमें आप सामने देख पारे रिकृट्मेंट ओप 3800 Community Health Officers इसको क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करोगे तो यह सामने जो दिखाए देरा यह पेज ओपन हो जाएगा इसमें लिखा हुआ फॉलो दे लिंक फॉर लिस्ट ओप 640 लोकेशन सब हेल्थ सेंटर्स फॉर अलोट्मेंट तो दें 197 सेलक्टेट कैंडिडेट सेंटर में से चूज करने हैं कि पोस्टिंग कहां पर उनको लेनी है आप लिस्ट भी देख सकते जैसे आप लिस्ट ओफ 640 सबसेंट्स सेंटर्स इसको क्लिक करोगे यह आप ऊपन कर सकते हो झैसे इसको क्लिकरेंगे तो यह फाइल ओपन हो जाएगी इसमें टोटल 640, SWC Center है, इसमें सबसे पहले सीरियल नंबर उसके बाद डिवीजन लिक रखा है, फिर डिस्टिक्ट लिक रखा है, फिर ब्लोक, फिर SWC Center का नाम लिक रखा है, फिर N.I.N. नंबर लिक रखे हैं, तो फ्रेंट्स से ये टोटल 11 पेज है, सबसे पहले आपको इसका आराम से ओनलाइन फिल कर सकें, इसमें जो सेंट्र आपके पास में है, वो सबसे पहले चूज करनी है, और जो सबसे लास्ट में है, जो आपको कम पसंद है, वो सबसे लास्ट में चूज करना है, ये टोटल 150 सेंट्र आपको चूज करने है, और ये भी 12 जून, रात 3, 12 प्रेंट्स अब आपको संक्सित में बता देता हूं कि आपको सेंटर कैसे चूज करना है प्रेंट्स सेंटर चूज करने के लिए आपको सबसे पहले जो मैंने बताये sms.co.in website open करनी है जो लिंक दे रखा है इसको open करना है उसके बाद में application number वर date of birth आपको डालने है जैसे आप डालोगे तो page open हो जाएगा इसमें आपको hwc center tick करने है यानि select करने है minimum आपको 150 center आपको choose करने है 150 से अगर कम करोगे तो आप आगे नहीं बढ़ पाओगे यानि आगे submit नहीं होगा 150 तो आपको select करना ही है इसके बाद में signing of the self declaration यानि इसको tick कर दोगे और उसके बाद में आप preview देख पाओगे कि आपने कितने center choose किये है या इसली देख पाओगे इसके बाद में आप final submission करोगे उससे पहले mobile पर OTP आएगा जैसे आप OTP डालेंगे तो उसके बाद में final submission हो जाएगा प्रेंड्स इन्होंने point number two में clear लिखा हुआ है कि जो वो merit के according मिलेगा जिनकी अच्छी merit है उनको मनपसंद मिल जाएगा जिनकी merit low है उनको मनपसंद का एच लिलूशी center मिले यह compulsory नहीं है और जिन candidates की merit सबसे कम है और उस candidate ने 150 center choose किया है वो नहीं मिला है तो government अपने हिसाफ से उसको center देगी फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं इस vacancy में लगबग 90% के लगबग candidate ऐसे हैं जो अवेटेड है उनका final year का exam नहीं हुआ है इन candidate में post BAC nursing वाले post basic BAC nursing वाले तथा BAC nursing final year वाले student है कुछ state की बात करें तो final year का exam हो चुगा परन्तु result नहीं आया और कुछ state अभी भी ऐसे हैं जहां पर exam नहीं हुआ है तो फ्रेंट्स इनके लिए बता दूँ कि बिलकुल भी नहीं गवराएं क्यूंकि MPCA चो 3800 वाली वेकेंसी की पोस्टिंग चालो हो गई है अभी क्यावल selected candidate को ही जोइनिंग दे रहे हैं क्यूंकि इनके पास पहले से ही CCA certificate था BAC post BAC final year students का exam हो जाएगा result आने के बाद में इन students को जोइनिंग मिल जाएगी इसलिए जोइनिंग तो 100% मिलेगी बिलकुल भी चिंता नहीं करें अभी final year वाल students से यही गुजारिस है कि वो अभी final year exam के अच्छे से तयारी करें फैल नहीं हो बेक नहीं लगे क्योंकि फैल वाले students इसमें जोइन नहीं कर पाएंगे फ्रेंट्स अब बात कर लेते है वेटिंग लिस्ट वालों की तो वेटिंग लिस्ट वाले भी चिंता नहीं करें क्योंकि वेटिंग लिस्ट में ज़्यादा candidate नहीं है भी निकाली जाएगी जब ये अवेटेड वाले student जोइन कर लेंगे उसके बाद में जो भी सीटे खाली रहेगी वेकेंट रहेगी उनकी जगे वेटिंग लिस्ट ली जाएगी इसलिए वेटिंग लिस्ट वालों से यही गुजारिस है कि वो तैयारी करते रहे नेक्स्ट एक्जाम के लिए फाइनल एर एक्जाम के भी अच्छी से तैयारी करें तता नेक्स ये चोब नर्सिंग ओपिसर की तैयारी में भी लगे रहे हैं की वेटिंग तो आएगी ही आएगी तब आपको जोईनिंग मिल जाएगी एंपी एने चम वेटिंग निकालना इसलिए चाहेगी क्योंकि एंपी गवर्मेंट को इसमें लग बग डेड़ से दो लाग रुपए का बेनिफिट है क्योंकि इन कैंडिडेट को अलग से CCS कोर्स क नहीं पड़ेगी क्योंकि फैनल येर के बाद में इनको अपनी बीसी डिगरी के साथ में CCS सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा जबकि गवर्मेंट अलग से CCS सर्टिफिकेट कोर्स करवाती है तो पर केंडिडेट का खर्चा लगबग दो लाग रुपे के लगबग आता ह इसलिए MP गोर्मेंट वेटिंग निकालने की पक्स में ही रहेगी प्रेंट से फिर भी इससे रिलेटेट कोई भी क्वारी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाए ताकि एसे जानकारी प्रद वीडियो बनाता रहूं आप तक बेशता रहूं थेंक्यू जैहिन जै बारत